Hello friends, welcome to our official channel the goal achiever. मैं राम कुमार कर्ण आप लोगों का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब के official channel the goal achiever में। जी हां फ्रेंड्स, बहुत ही बुम्बास्टिक न्यूज, बहुत ही अच्छी न्यूज आप लोगों के लिए, जितने भी मेरे व्यूअर्स हैं। जैसा कि मैंने कुछ दिनों पहले वीडियो बनाकर आप लोगों को कहा था, FCI असिस्टेंट ग्रेड थ्री की जो वैकेंसीज है आपको 4000 प्लस देखने को मिलेगी। यहाँ 5000 के आसपास, 5000 प्लस आपको वैकेंसीज देखने को मिल रही है FCI असिस्टेंट ग्रेड थ्री में। आज नंबर ऑफ पोस्ट जो है एफसीआई के रिगार्डिंग असिस्टेंट ग्रेड थ्री की जो है वो डिस्क्लोज हो गई है। आज हम लोग बात करेंगे कि इसमें कौन-कौन से बच्चे इस फॉर्म के लिए एलिजिबल है, Qualification क्या है, एज क्राइटेरिया क्या होनी चाहिए, EXAM PATTERN क्या होगा, एग्जाम और ये एग्जाम जो है क्यों काफ़ी अच्छा है, इसमें आप लोग लोकल सेंटर भी ले सकते हो और सैलरी तो बुम्बास्टिक एक बैंक पीओ से भी के बराबर की जो सैलरी होती है वो आपको असिस्टेंट ग्रेड थ्री एफसीआई में क्लरिकल लेवल में आपको देखने को मिलेगी। उसके अलावा भी बहुत सारी बेनिफिट्स इसमें आपको देती है एफसीआई देता है और मेरे एफसीआई के बेनिफिट्स से भी रिलेटेड एक वीडियो है और फिर से मैं एक फ्रेश वीडियो आप लोग के लिए मैं जरूर लेके आऊंगा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग नोटिफिकेशन की बात करें तो एफसीआई की जो नोटिफिकेशन है, एफसीआई हमेशा अपनी जो नंबर ऑफ पोस्ट है वो डिफरेंट जोन्स के अकॉर्डिंग निकालता है। जोन्स में कौन-कौन से स्टेट आते हैं वो भी मैं आगे बात करूंगा। तो सबसे पहले एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में ये डिस्क्लोज किया गया है। जैसा कि मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था, जो डिटेल नोटिफिकेशन है वो 6 सितंबर को रिलीज किया जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, 6 सितंबर को रिलीज किया जाएगा, यानी कि आज के ही दिन नेक्स्ट वीक आपको एफसीआई की जो डिटेल नोटिफिकेशन है देखने को मिल जाएगी। लेकिन इसे भी डिटेल नोटिफिकेशन के तौर पर ही आप लें, क्योंकि वृहत रूप से एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में एफसीआई की वैकेंसीज के रिगार्डिंग डिटेल्स में बातें की गई है। तो क्या-क्या मेन बातें हैं वो आपको मैं बता दूं। एफसीआई जोन वाइज आपको वैकेंसीज निकालती है। नॉर्थ जोन में बात करूं, असिस्टेंट ग्रेड थ्री में कौन-कौन सी पोस्ट आती है वो मैं बात करूंगा। जूनियर इंजीनियर, जो भी सिविल ब्रांच से जिन्होंने इंजीनियरिंग की है वो इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। जेई इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल इंजीनियरिंग ये फॉर्म को फिल कर सकते हैं। स्टेनो और ग्रेड टू इनके लिए ये एलिजिबल है। असिस्टेंट ग्रेड थ्री जिस पे हम लोगों का जो मेन फोकस है, जो जनरलाइज्ड अगर मैं बात करूं तो असिस्टेंट ग्रेड थ्री जनरल के लिए जो भी बच्चे, मैक्सिमम बच्चे जो ग्रेजुएट है वो असिस्टेंट ग्रेड थ्री जनरल और असिस्टेंट ग्रेड थ्री डिपो के लिए ही अप्लाई करेंगे। और असिस्टेंट ग्रेड थ्री अकाउंट्स भी इसमें एक पोस्ट है जिसमें जिन्होंने अकाउंट से ऑनर्स किया है वो इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। असिस्टेंट ग्रेड थ्री टेक्निकल, असिस्टेंट ग्रेड थ्री हिंदी, तो बहुत सारी पोस्ट है हम लोगों के लिए। असिस्टेंट ग्रेड थ्री जनरल और डिपो ही क्या, क्योंकि इसकी जो मेजरिटी है ये बहुत ज़्यादा है। वैसे हम लोग हर एक पोस्ट के लिए बात करेंगे। तो नॉर्थ जोन में अगर मैं टोटल पोस्ट की अगर मैं बात करूँ तो 2388, तेईस सौ अट्ठासी पोस्ट आपको देखने को मिलेगी नॉर्थ जोन में। डिफरेंट कैटेगरीज के लिए अलग-अलग वैकेंसीज है और नॉर्थ जोन में कौन-कौन से स्टेट आएगी उसके लिए भी हम लोग आगे बात करेंगे। नेक्स्ट, अगर नेक्स्ट जोन की अगर मैं बात करूं, साउथ जोन में भी अच्छी खासी वैकेंसीज देखने को मिलेगी। 989 सभी पोस्ट की मिलाकर 989 टोटल वैकेंसीज आपको देखने को मिलेगी। 6 सितंबर को आपको ये डिटेल नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। अगर ईस्ट जोन की अगर मैं बात करूं तो यहाँ टोटल वैकेंसी 768 वैकेंसीज है। सबसे अच्छी बात क्या है, हर एक जोन में हर एक कैटेगरी के लिए वैकेंसीज रिलीज की गई है। ऐसा नहीं है कि कोई भी कैटेगरीज को वैकेंट छोड़ दिया गया है, हर एक कैटेगरीज के लिए यहाँ आपको वैकेंसीज देखने को मिलेगी। नेक्स्ट वेस्ट जोन की अगर मैं बात करूँ तो नंबर ऑफ वैकेंसीज 713 वैकेंसीज आपको वेस्ट जोन में देखने को मिलेगी। और नॉर्थ ईस्ट जोन की अगर मैं बात करूं तो यहाँ वैकेंसीज और सभी जोन के कंपेयर कंपेयर में आपको कंपैरेटिवली 185 बहुत कम वैकेंसीज है, लेकिन नॉर्थ ईस्ट में 185 यहाँ पे भी आपको लगभग हर कैटेगरीज की वैकेंसीज देखने को मिल जाएगी। तो सबसे ज़्यादा वैकेंसीज आपको नॉर्थ जोन में देखने को मिलेगा। तो अब बात करते हैं कौन-कौन सी स्टेट आएगी उस पर भी बात करेंगे। सबसे पहले Qualification की अगर मैं बात करूं, Qualification की बात करूं तो जो भी बच्चे अगर ग्रेजुएट हैं तो इस वो इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। जब डिटेल नोटिफिकेशन आएगी तो जिस डेट में नोटिफिकेशन रिलीज होगा उस डेट तक अगर आप ग्रेजुएट हो जाते हैं, अगर आपने फाइनल एग्जाम्स दिया हुआ है और आपके रिजल्ट अभी तक डिक्लेयर्ड नहीं हुए हैं तो उस दिन तक अगर आपके जो फॉर्म फिलअप की डेट से पहले अगर आपके रिजल्ट पब्लिश कर दी जाती है तो आप इस फॉर्म को फिल कर पाओगे। तो कब तक ये, जब तक वो नोटिफिकेशन रिलीज नहीं होगा तो वो डेट हम मैं बताने में सक्षम नहीं हूँ। तो और एज के रिगार्डिंग भी, तो मेरे अकॉर्डिंग एज भी इसमें 27 या 28 तक मैक्सिमम एज रहता है और वो उसको काउंट कब से 1 अगस्त से किया जा रहा है या कब से वो डिटेल नोटिफिकेशन आने पे ही आपको पता लगेगी। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कि EXAM PATTERN क्या है। बिल्कुल EXAM PATTERN बैंक की पैटर्न पे पूछा जाता है। प्रीलिम्स की अगर मैं बात करूं डिपो और जनरल की पोस्ट के लिए, तो प्रीलिम्स की अगर मैं बात करूं तो इंग्लिश लैंग्वेज, रीजनिंग और न्यूमेरिकल एबिलिटी। जी हाँ, 30 क्वेश्चन इंग्लिश के 30 मार्क्स और thirty five, thirty five questions reasoning और न्यूमेरिकल एबिलिटी के 35, 35 और मैक्सिमम मार्क्स 35, 35, यानी कि 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स। और यहाँ पे भी सेक्शनल टाइमिंग हर एक सब्जेक्ट को दी गई है, तो यहाँ पे कोई डिफरेंस नहीं है बैंक के प्रीलिम्स में और एफसीआई के प्रीलिम्स में। As compare to bank, FCI की जो प्रीलिम्स होती है वो बहुत आसान होती है, बहुत अच्छी, बहुत स्कोरिंग पेपर आपको देखने को मिलता है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं मेंस की एग्जाम की जनरल और डिपो पोस्ट के लिए, तो पेपर वन में हम लोगों को सिर्फ पेपर वन देना है। अगर जो भी डिपो और AG3 depot और जनरल के हैं तो वहाँ पे 120 क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, जिसमें कि आपको रीजनिंग, जनरल इंटेलिजेंस यानी कि जीए, इंग्लिश लैंग्वेज, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी यानी कि कंप्यूटर अवेयरनेस और जनरल अवेयरनेस की आपको सेक्शंस देखने को मिलेंगे। Five sections, GA, computer, maths जिसको हम लोग जनरल क्या बोलते हैं, डाटा इंटरप्रिटेशन कहते हैं, और रीजनिंग, और आपको इंग्लिश देखने को मिलेगी। इंग्लिश यहाँ पे कोई हिंदी नहीं मिलेगा आपको, इंग्लिश के पेपर इसमें मेंस में देने ही होंगे। और जो जूनियर इंजीनियर पोस्ट के हैं, सिविल ब्रांच के, इंजीनियरिंग ब्रांच के, अकाउंट्स ब्रांच के, उनको specific paper two paper three देना पड़ेगा। उनके स्पेसिफिक जो जिन्होंने वो अकाउंट्स पढ़ा है उससे रिलेटेड जो पेपर में बहुत सारे क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। जो 60 मिनट का पेपर टू होगा उनको पेपर वन भी देना है और पेपर टू भी साथ साथ उनको देना पड़ेगा। तो ये उनके लिए एडिशनल हो गई। और जोन वाइज स्टेट की अगर मैं बात करूं कि कौन-कौन से जोन में कौन-कौन से स्टेट आते हैं, तो नॉर्थ जोन में दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, जम्मू एंड कश्मीर, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और यूनियन टेरिटरी ऑफ चंडीगढ़, ये सभी आपको नॉर्थ जोन में देखने को मिलते हैं। साउथ जोन की अगर मैं बात करूं तो Andhra Pradesh, Karnataka, Kerala, Tamil Nadu, Telangana, union territory of Andaman and Nicobar islands, union territory of Lakshadweep, union territory of Puducherry आपको साउथ जोन में देखने को मिलेगा। इस जोन की अगर मैं बात करूं तो बिहार, झारखंड, ओडिशा, वेस्ट बंगाल और सिक्किम ईस्ट जोन में आते हैं। वेस्ट जोन की अगर मैं बात करूं तो Maharashtra, Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Gujarat, union territory of Daman and Diu and Dadra and Nagar Haveli और गोवा आपको वेस्ट जोन में आते हैं। और नॉर्थ ईस्ट जोन की अगर मैं बात करूं तो अरुणाचल प्रदेश, असम, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा और मेघालय आपको देखने को मिल, आपको देखने को मिलेंगे। और जनरल और डिपो पोस्ट के लिए कोई भी स्किल टेस्ट नहीं होता। अगर आप प्रीलिम्स और मेंस क्वालिफाई करते हो तो आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाता है। और जो भी टेक्निकल पोस्ट है उनमें फिर आपको स्किल टेस्ट देने की आवश्यकता पड़ेगी। तो ये आपको एग्जाम एफसीआई के रिगार्डिंग एक बहुत बड़ी अपडेट। और सैलरी की अगर मैं बात करूं तो आप देख सकते हो, अगर पिछला नोटिफिकेशन 2019 का देखोगे तो वहां पे असिस्टेंट ग्रेड थ्री डिपो और जनरल अकाउंट्स की आप जब देखोगे तो वहां पे बेसिक पे 9300 से यानी कि 9300 या कुछ था, वो 24000 तक जा रही थी। तब ओवरऑल सैलरी 40000 के आसपास आपको असिस्टेंट ग्रेड थ्री की देखने को मिल रही थी। जब आप यहाँ फिर जब यहाँ रिवाइज सैलरी रिवाइज की गई है एफसीआई की 2019 के बाद ही रिवाइज होने की काफ़ी बातें चल रही थी, बाद में रिवाइज की भी गई। तो अभी FCI असिस्टेंट ग्रेड थ्री की जो बेसिक पे है वो हर एक पोस्ट के लिए अलग है। जूनियर इंजीनियर के लिए थर्टी फोर थाउजेंड से लेकर one lakh thirty four hundred तक हो गई, यानी कि बेसिक पे आपको चौंतीस हज़ार देखने को मिलेंगे। उसमें फिर आपको T A, D A, H R A और भी जो बहुत सारे अलाउंसेज हैं वो आपको दिया जाएगा। और assistant grade three general depot accounts की अगर मैं बात करूँ टेक्निकल और हिंदी की, तो यहाँ पे आपको अट्ठाईस हज़ार दो सौ, जी हाँ फ्रेंड्स, बेसिक पे जो है twenty eight thousand two hundred basic pay से लेकर seventy nine thousand two hundred तक आपको देखने को मिल, मिलेगी। तो अट्ठाईस हज़ार दो सौ जिसका बेसिक हो और उस पर आपको टीए, डीए फिर आपको दिया जाएगा, एचआरए दिया जाएगा और भी बहुत सारे अलाउंसेस दिए जाएंगे। तो आपकी अगर बैंक क्लर्क की अगर मैं बात करूं तो अट्ठाईस हज़ार उनतीस हज़ार तो उनकी ओवरऑल सैलरी बनती है एक मंथ की। यहाँ पे उतनी सैलरी तो बेसिक पे ही आपको दिया जा रहा है। तो इसकी सैलरी आप सोचो कितनी हाई आपको देखने को मिलेगी, बहुत अच्छी सैलरी, लगभग सिक्सटी थाउजेंड के आसपास, यानी कि एक बैंक पीओ के लेवल की सैलरी एफसीआई प्रोवाइड कराता है। और एफसीआई में सबसे प्लस पॉइंट क्या है, मेडिकल अलाउंसेज इसके बहुत अच्छे हैं। मेडिकल अलाउंसेज, उससे रिलेटेड वीडियोज़ मैं फिर से लेके आऊँगा, और एक पुरानी वीडियोज़ है, आप जाकर देख भी सकते हैं। और बहुत सारे पर्क्स, हाउसिंग अलाउंस या और भी बहुत सारे पर्क्स जो हैं इनके द्वारा दी जाती है। तो एफसीआई बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन और बहुत अच्छी, और ये अपॉर्चुनिटी आप लोगों के लिए बहुत अच्छी है। और लोकल सेंटर भी इसमें आपको प्रोवाइड किया जाएगा। आप अगर किसी भी जोन से फॉर्म अप्लाई करते हो, मैंने पिछले बार नॉर्थ जोन से अप्लाई किया था, तो मेरा होम स्टेट बिहार है, तो मेरे सारे मेरे प्रीलिम्स के सेंटर भी बिहार में ही थे और मेंस के सेंटर भी बिहार में ही थे। तो आप किसी भी जोन से अप्लाई करके अपने लोकल सेंटर पे एग्जाम दे सकते हो, ये इसमें प्लस पॉइंट है। आप जैसे ही मैंने ओवरऑल जो मोटा मोटी जो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थी मैंने आपको बता दी, और जैसे ही नोटिफिकेशन आता है तो मैं आपको फॉर्म फिलअप करने से पहले आप एक बार जरूर मेरे वीडियोज़ देख लें। मैं जो बच्चे बहुत हड़बड़ी में फॉर्म फिल कर देते हैं और बहुत सारी गलतियां कर देते हैं, उनके बाद एक्चुअली आईबीपीएस इस फॉर्म को फिल करता है, तो फिर जब आप फॉर्म को सबमिट कर देते हो तो दोबारा फिर से आपको पे करने पड़ते हैं फॉर्म भरने के लिए। तो इस बार एक जब नोटिफिकेशन 6 तारीख को रिलीज़ कर दिया जाएगा तो मैं डिटेल फिर से वीडियो बना दूंगा, उसमें मैं बताऊंगा कि फ़ोटो सिग्नेचर कैसे देने हैं और डिक्लेरेशन में क्या लिखना है, ये सभी चीज़ों को मैं अच्छे ढंग से आप लोगों के लिए लेके आऊँगा। तो रिक्वेस्ट है कि आप उस वीडियोस को भी देखें और इस वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ये बहुत अच्छी न्यूज़ है और कैसे आप इसकी तैयारी करें, अगर आप इसके रिगार्डिंग वीडियोस चाहते हैं तो आप ज़रूर कमेंट करके बताएं। और चूंकि मैंने इसके प्रीलिम्स भी दिए थे, मेंस भी दिए थे, तो मुझे बहुत अच्छे से अंदाज़ा है कि इसमें किस लेवल की क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, उस पर भी बात करेंगे। और I hope आप लोगों के लिए बहुत बड़ी न्यूज़ है। फाइव थाउजेंड वैकेंसीज बहुत अच्छी वैकेंसीज है एफसीआई में और एक बहुत अच्छी ऑर्गेनाइजेशन है और बहुत ही अच्छी सैलरी इसमें प्रोवाइड की जाती है। और जो कल्चर है जॉब का, बैंक से बैंक के कंपैरिजन में काफ़ी आरामदायक जॉब है। इसमें जब खरीफ फसल और रबी फसल का जो समय होता है उसी टाइम थोड़ी सी वर्किंग आवर बढ़ जाती है। अदरवाइज आपके जो डेली बेसिस पे जो आपका वर्किंग आवर है बहुत अच्छा है, 10 से 5 की जॉब है और बहुत अच्छी सैलरी आपको प्रोवाइड की जाती है। तो इसके लिए अभी से बहुत अच्छे से प्रिपेयर कीजिए और कोई डाउट्स हो तो मेरे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिए। Thank you for watching, keep watching our videos. और अगर आपको पसंद आया हो वीडियो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल पर बने रहें। Thank you for watching.